हेलो दोस्तों, welcome to Finance Jankari YouTube channel. मैं हूं अभिजीत और आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा आप कैसे अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को HDFC bank account में चेंज कर सकते हैं। अगर आपको भी HDFC bank account के अंदर मोबाइल नंबर को अपडेट करना या ईमेल आईडी को अपडेट करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक Finance Jankari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos देखने के लिए इस चैनल को अभी का अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों HDFC bank account में अगर आप अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए तीन तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका, आप ऑफलाइन ब्रांच को विजिट करके कर सकते हैं। आपको सबसे पहले ब्रांच विजिट करना है। ब्रांच विजिट करने के बाद आप वहां पे ऑफलाइन में जो करेक्शन का फॉर्म होता है उसको आप ले सकते हैं। वो लेने के बाद आपको वहाँ पे अपडेट करना पड़ेगा और अपडेट करने के बाद वो फॉर्म आपको फिर से सबमिट करना पड़ेगा। तो वो दोस्तों सबसे पहला तरीका है। जो दूसरा तरीका होता है दोस्तों, आपको यहाँ पे HDFC bank का जो ऑफिशियल एटीएम होता है उसमें आपको विजिट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डेबिट कार्ड सिलेक्ट करके अदर्स एंड मोर ऑप्शंस पे क्लिक करके उसके अंदर आपको एक ऑप्शंस होता है update your registered mobile number, तो वहाँ पे जाके आप अपना मोबाइल नंबर को यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों जो तीसरा तरीका है वो है दोस्तों net banking के थ्रू। आप HDFC bank का net banking लॉगिन करके यहाँ पे अपना प्रोफाइल डिटेल्स में जाके ईमेल आईडी अपडेटेशन फॉर्म को डाउनलोड करके उसमें आप अपना email ID and mobile number को अपडेट करके ब्रांच को सबमिट कर सकते हैं। उससे भी आप अपना HDFC bank account में mobile number and email ID दोनों को चेंज कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि आप कैसे HDFC bank account में अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को चेंज करेंगे। सबसे पहले आपको अपना HDFC bank net banking login कर लेना है। चलिए मैं मेरा net banking लॉगिन कर लेता हूँ। HDFC bank net banking login करने के बाद आपको सबसे पहले ऊपर में राइट साइड में एक ऑप्शन दिखेगा प्रोफाइल डिटेल्स। तो प्रोफाइल डिटेल्स ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। आप जैसे प्रोफाइल डिटेल्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे व्यू कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपका जो कस्टमर नेम है, एड्रेस एंड सारे चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन करेगा। तो उसमें आपको ईमेल आईडी का भी एक ऑप्शन होगा। ये ईमेल आईडी के पास में आपको दिखेगा download email ID update form, तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक यहाँ पे फॉर्म का पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हैं आप, ये application form for e age banking channel और चेंज एंड एड्रेस। तो ये फॉर्म आपको सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप इस फॉर्म को दोस्तों प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट करने के बाद आप यहाँ पे अपना जो भी डिटेल्स चेंज करना चाहते हैं, चाहे वो मोबाइल नंबर हो या ईमेल आईडी हो, आप उसको यहाँ पे सबसे पहले लिख लीजिए। लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे सिग्नेचर करना है और सारे जो बाकी सारे डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। वो सारे डिटेल्स देने के बाद ये फॉर्म आपको ऑफलाइन पे सबमिट करना पड़ता है। आप जैसे ऑफलाइन ब्रांच विजिट करके ये फॉर्म को सबमिट करेंगे विथ केवाईसी डॉक्यूमेंट्स, आपका जो भी Aadhaar card and PAN card है वो भी आप इसके साथ अटैच कर दीजिए, जेरोक्स कॉपी। तो उसके बाद दोस्तों आप ये फॉर्म को सबमिट कीजिए। सबमिट करने के विद इन सेवन और एट डेज आपका जो यहाँ पे मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी जो भी आप अपडेट करने के लिए रिक्वेस्ट किया था वो आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। दोस्तों आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर आप सिर्फ अपना मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हैं बिना ब्रांच विजिट किए तो आप कोई भी HDFC bank का एटीएम विजिट कीजिए। एटीएम विजिट करने के बाद आपको जैसे मैंने आपको बताया तो वहाँ पे आपको डेबिट कार्ड को आपको एंटर करना है। डेबिट कार्ड इंसर्ट करने के बाद वहाँ पे आपको एक आदर्श ऑप्शन के अंदर एक ऑप्शन होता है update your registered mobile number, तो उस ऑप्शन पे जाके आप अपना सिर्फ मोबाइल नंबर को यहाँ पे रिटाइप करके एंटर कर सकते हैं, उससे आपका मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा इजीली। वो होने के लिए दोस्तों 48 आवर्स का टाइम लगता है और आपका जैसे मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा तो आपको यहाँ पे मोबाइल पे मैसेज भी मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप सिर्फ ईमेल आईडी चेंज करना चाहते हैं तो दो तरह से कर सकते हैं, एक net banking से फॉर्म डाउनलोड करके, या आप दोस्तों HDFC bank का कोई भी ब्रांच विजिट कीजिए और वहाँ पे आप फॉर्म लीजिए। फॉर्म लेने के बाद आप अपना न्यू ईमेल आईडी को डाल के आप फिर से ब्रांच को सबमिट कीजिए, तो उससे भी आपका यहाँ पे ईमेल आईडी चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों आप भी सेम प्रोसेस को फॉलो करके HDFC bank में अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos पाने के लिए इस चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।